हाई दोस्तों वेलकम तू आवर यूट्यूब चैनल माहीदीप माहीदीप पर आपका स्वागत है मैं अमर्दीप आज आप लोग के लिए लाए हूं टॉप टेन कोश्चन मैत का यह टॉप टेन कोश्चन आपकर कर जाते हैं तो आपका अच्छा खासा नंबर इजात होगा आपके आने वाले आगामी परिच्छा में ठीक है यह टॉप कोश्चन आपके सीजियल सीचेसल रेलवे और अगर फॉर्म को आप फिलब किये हैं तो उसके लिए एक खासा लाव पर्द होने वाला देखिए जैसा कि पहला कोश्चन है अब सारे कोश्चन एक से बढ़कर ए ज़िजिट होगा ठीक है यहां से ड्यूसल क matsi के कि नमबर सिस्टपन का कोश्चन एक से 99 औंट में टोटल बढ़ जीट का अमतर्ट जैसे दस एक संख्याँ लेते तो उसमें ऩोडोजिट कितना उसमें टूटल 2 ृजीट के जैसे एक सो लएते उसमें कितना डीजीट है उसमें तोटल 3 ऑसी परकार से यहां पर 30 99 तक में टोटौछ डीजीट इस से नौ तक में कितना होता एक से नव आंक इसमें टोटल 9 डिजिट होते हैं ठीक है आपसे पूछ क्या रहा है एक से नो तक में आपका 9 डिजिट होता है आप से पूछ रहा है एक से 99 तक में यानि कि नव डिजिट तो हम ले लिए एक से नों तक में बचा कितना थे 99-9 करेंगे 99-9 यानि की 90 डिजिट ठीक है अब कितना नवे डिजिट नहीं 90 नमबर बच्द गया तोटल अंग कितने थे 99 ठीक है अब कितना नमबर बचा है नबे नंबर ठीक है एक तो नो तक आता नंबर ले ले लिए एक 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 डिजित का सब था लेकिन नो के वाद 10 जैसे यह आएगा उसमें टोटल दो-दो डिजित रहेगा ठीक है 10 से लेकि 90 से कितना दिजिट रहेगा सब अंक में तभी अंक में दो डो 2 डिजिट रहेंगे ठीक है नवे गुने दो यानि कि तोटल डिजिट कितना हो जाएगा 180 तोटल डिजिट कितना होगे 180 ठीक है आप पहले कितना था 9 डिजिट अब कितना है 180 डिजिट तोटल डिजिट कितना हो जाएगा टोटल डीजिट विल्टो एक सो अशी पलष न यानि कि 119 यानि कि 129 तक में टोटल 169 होते हैं ठीक है यह कोश्चन आपका परिश्चाह में आ साकता है इसको आप याद ही कर ले तो बेटर रहेगा कि 119 तक में सबसे पहले नमबर निकालना पड़ेगा और नमबर निकालने के बाद चीक है ? नंबर निकान ले के बाद इसमें जो अंतिम बला जो नंबर रहेगा ठीक है न आपसे पूछ रहा हा जो लास्ट नंबर रहेगा उसका 3 digits बताना जैसे मान लिया जाये लास्ट में हमको 67-36 आरा नंबर घिक है लास्ट में नंबर को न रहा आपको 69 डिजिट दिया हुआ है तो आप जानते हैं कि एक से नो तक में एक से नो तक में एक से नो नमबर तक में total कितने digit होते हैं नो digit होते हैं ठीक है यानि कि एक से no number राघ ठीक है अज आप बज कुतना गिया संख्या कितना बच गिया शंख्या बच गिया short number कितना बच गिया short number बच बच गिया ठीक है सब्सक्राइब करा रहे हैं इसमें जो परिछा देने वाले बच्चे है उसके लिए महातपूर होने वाला जो परिछा देने वाले बच्चे नहीं है वह सबसे पहले आप अपना पूरा स्लेवस कंप्लिट करें तो ही यहां पर है तो आपको समझ में आगा बहुत ही अच्छे तरीके से यहां पर टोटल कितना डीजिट बच गिया है साथ डीजिट होता है अब जो साथ डीजिट जो बरब्र कितना कितना बर्बर को क्योंकि इक अनूबरं होता है बाकी जो बचा ठीक है और वाधी झोहीं बज गई है वो दो दो क्वार्ष नंबर मुиссiy нажintे डिजिट का थीक है तो प्रभर इस टोटल कितना अट साथ डीजिट होता है नंबर को दो से गुना कितना टीजिट को सच इस नमबर त्यों नमबर कितना जया किन यानि usable थे और द्योंगा सइ Azerbaijan cripple कि अधैर किटना देए है तीत कि सब्सके रहें है ंटने के किटना था पहले नमबर कि इस परस्ट नो यानि कि टोटल नमबर कितना हो जैने कि 19 नंबर तक में आपको 59 जाता है तो यह मैं और अब देखिए पहले 38 ञाथसाओ आप से पूछा लास्ट सिरी डीजिट को आठ तीन नो यही आपका एंसर हो गया ठीक है इस कोस्टन को अगर आप अच्छा से पढ़ना चाहते तो नंबर सिस्टम को आपको कमपलीट करना पड़ेगा ठीक है नेक्ट कोस्टन पर आते हैं अगला कोस्टन क्या कहा रहा है किसी कमरे में कुछ बिल्ली और कुछ कुछ कुट्ते हैं परतेग बिल्ली साथ बिस्कुट तथा परतेग कुट्ता नो बिस्कुट खाता है यदि 45 जानवरों द्वारा कुल 355 खाये टोटल जानवर कितना है टोटल जानवर 45 है ठीक है यदि 45 जानवरों द्वारा ठीक है यदि 45 जानवरों द्वारा कुल 355 विस्कुट खाये गए तो कुट्ता और बिल्ली की संख्यां ग्याद करे कुट्ता और बिल्ली की संख्यां ग्याद करे ठीक है टोटल जानव मानते हैं कि बिल्ली की संख्यां कितना है लेट बिल्ली की संख्यां मान लेते हैं यक्स है तो कुत्ता का संख्यां कितना जाए पैटालीस मानें तो डॉक का संख्यां कितना हो जाएगा पैटालीस माइनस यक्स यहां तक में किसी को कोई दिक्कत ठीक है पैटालीस मानस यक्स तो क devam नगे औरYo X हो गया और कह रहा है अँगक्स से सत्रूरी टोटलं कहता है उसको नो से गुणा कर धी ठीक है औरैक्स कितना झाध कुल 355 बिस्किट खाए जाता है according to question 7x plus 9 पचे 45 के 5 बाकी रहा 4, 9 चक 6, 4, 41 ठीक है, 364 कितना 400 405 होगा ठीक है, 405 कोई दिक्कत और minus 9x is equal to कितना हो गया 355 आब यहाँ से calculation कर दिए तो minus 2x उदर जागा है, तो minus 50 minus से minus कर दिए x बर-बर कितना हो जाएगा x बर-बर 25 हो गया यानि कि x किसको माने थे x माने थे, बिल्ली को तो बिल्ली की संख्या कितना हो गया 25, बिल्ली की संख्या 25, तो कुत्ता की संख्या कितना हो गया कित आधा की संख्या कितना हो.. कोगा। आपका क्या हो गिया ? इंसर हो गई.. तर नहीं सब्सक्रासा.. ch याab परिशा मारता है ठीक है हम छोटा छोटा कोश्चन भी देंगे और काफी लेवल वला भी कोश्चन देंगे दोनों कोश्चन देंगे आपको ताकि आपको लेवल का पता चल सके किस परकार का कोश्चन पूछा जाता है चलिए अगला कोश्चन पर आते हैं अगला कोशन आ गिया है अगला कोशन में दम है दम ठीक है इस कोशन को करके देखा तो चाले कितना जुनुन है तुम्हारे अंदर ठीक है पहले कोशन पढ़िए कोशन पढ़ने में टैम लगाई दम भर टैम लगाई कोशन पढ़ने में जितना हो सेके अराम से पढ़िए ठी बाद में पढ़ते रहिएगा पहले हम बता देते हैं कि कैसे बढ़ेगा एक वेक्ति दस मिनट में 20 पंक्ति टाइब करता है एक वेक्ति जो है अगला लेन देखेगा लेकिन परतेक पंक्ती में 8% ठाली अस्थान छोड़ता है लेकिन परतेक पंती में कतना फोड़ता आट परसेंट खाली अस्थान चोड़ता है आप यन की वो लिखता है कितना रेतम परसेंट्ल यानि fragrance यह समाज जाए सवसरी पंक्ती है ठीक है इस पंक्ती में लिखता है और टोटल में लिखता है लिखता है लिखता है टोटल को 100 मानते ठीक है इसका 8% में लिखता है कि इसका 8% भाग फर छोड़ता है तो लिखता कितना पर होगा लिखता होगा 22 पर स्थान चलिए उसके बाद काता है आगे 40 पंक्ति वाले 23 पेज को वह कितने समय में कोश्चन क्या पुछा है कितने समय में कितने आदमी थे कितने पोश्चन तुमारे ई है एक पेज में 40 पंक्ति एक पेज में 40 पंक्ति कितने समय में करेगा यदी अब पहले का 25 परसेंट अतिदिक खाली अस्थान छोड़ता है पहले का पहले का 25 परसेंट पहले केतना चुड़ता है आठ का 25 परसेंट दू होता है ठीक है अब आते कोश्चन पर देखिए अब आएक आप माझा अब दीख रहा है एक वेक्षती दस मिनट में 20 पंक्ति टाइप करता है दस मिनट मिनट में 20 पंक्ति एक मिनट में कितना करेगा एक मिनट में दो पंक्ति को टाइप करेगा ठीक है लेकिन परतेख पंक्ती में आट पर संट खाली चिटा कितना है 92 पर्षेंट है लिखता है लिखता है लिखता यानि कि टोटल उकार कितना किया टोटल उसका बढ़न कि कितना हो गया टोटल वर कि तो इस एक पंक्ति में 92 नियुक्ति धो अब आते आगे ठीक है अब आते हैं आगे आगे देखें क्या कहा रहा चालीश पंक्तिय वाले तोटल पंक्ति कितना हो गया है कि यहां पर कितना पंक्ति हो गया है तोटल कितना हो गया कितना कितने समय में समय पूछ रहा कितने समय टाइप करें कि अब पहले का 25 परसेंट अतिरिक्त खालियस्तान चोड़ता है पहले के तना चोड़ता था 8 आठ का 25 परसेंट पहले का 25 परसेंट दिरिक्त छोड़ता है मतलब ज्यादा छोड़ रहा पहले आठ छोड़ता था अब आठ का 25 परसेंट और ज्यादा छोड़ रहा ठीक है यानि पहले आठ छोड़ता था अब दो और ज्यादा आठ पलस दो यानि कि अब 10 परसेंट टीक है कितना पंक्ती मैं मैं वाला पंक्ती कितना नोसो बीस पंखती में दाश कफुड़ा पहले कितना चुड़ा था नहीं आप कितना छोड़ा है 10 पर्संट जादा छोड़ा यानि कि लीक कितना पर रहा है तो 90 मैंस दस पर द्द नबे पर सेंट भाग पर लिख रहा है कितना भाग पर लिख रहा है नबे पर सेंटVery होगा कि यह हाः ठीक है मैं जैना बस्metros 2-1 हुआ है तो मिलेट हमका समय दाश हमको समय जली है अब दिखा नीचे बाला नीचे बाला जिसको दिख रहा है लिख लीजिए गटिक है हम थ्वहाँ सा आगे चलते हैं कि पोस्चन तो आप पहले लिख चुके होंगे अब नीचे बाट को देख लीजेगा यहां तक देख लीए कि अगे चलते हैं ठीक है को अब देख लीजेगा यहां तक मैं कितना हो गया दो हुआ ठीक है अब नब्वे परशेंट भाग पर कार होता है पहले केतना पर होता अब कितना पर था तो आप कितना पर हो रहा है आप कितना हो जाएगा तो हो 420 चार्सो बीस मुने 70 हो गिए 400 बीच मुने 90 समझें 400under कि 5200 बुने 90 यानि यानि नबे परचिनट भाग पर कार होता है तो कितना आञा 4200 बूर्म यहerson 290 हैं फाने कहां तक में कोई दिकत सिकत नहीं आप बातें आगे इतना डूर पहले हैं कितना मिनट में निकला है एक मिनट का सब्सक्राइब एक आदमी एक मिनट में पांच रुपिया कमाता है तो उसे पचास रुपिया कमाने में कितना समय लगेगा एक मिनट में पांच रुपिया समझ रहें तो वही कोश्चन यह बोल यानि कि एक मिनट में इतना कारी करता है तो इतना कारी करने के लिए उसे कितना समय मिलेगा लगेगा तो टाइम बरबर क्या हो जागा कि टोटल वर्ग कि चार्सो बीस गुने नवे बटा यह वला बानवे गुने दो पताएं था भी एक आदमी एक मिनट में एक आदमी एक मिनट में पांच रुपिया कमाता है तो उसी परकार से पचास रुटा पांच की है अलग ही है तो ज्यादा उसको उपर लिखे जो काम है कि अब कार्ट शार्ट करने की कारड़ करनेर्고 आप को बताए घार करिए आपका नहीं जो कि चारसो पचास मिनट यह आपका इंसर हो जाए चारसो पचास मिनट आपका इंसर एक काफी अच्छा कोश्ण था ठीक है इस को दो त्मीन वार आप देखिए ठीक है अगला कोश्ण बहुत अच्छा है यह चीनी का यह चीनी का आदाम सोला पुनांग दो बटा तीन पर्शीसत बढ़ जाती है तदा एक परिवार की खपत 20% कम हो जाती है तो कुल खरते में परिवर्तन ज्याद करिए तो आपको परसेंट चेप्टर सबसे पहले पढ़कर आना है तो ही इस कलास को जोइन करना वरना मत करिए कुछ समझ बना आएगा इस कलास को जोइन करना तो 35 चेप्टर पढ़कर आए ठीक है देखे स्वल्ला पुनांग दो बटा तीन पर्शीसत इसको काट्षाड करिए तो एक बटा छे आएगा ठीक है काट्षाड करने पर यानिकि यादि चीनी का अदाम इतना पर्शीसत का अब साथ रुप्य हो गया इसका डाम ठीक है अब देखेगा लिख लिजेया आपस पहले ऑ सुगर का क्राइफter शे रुपिया था शे रुपिया परके जी ठीक है अब कितना हो गया आप एक रुपिया का बढ़ोतरी हुआ तो अब कितना होगया अब सुगर का दाम हो गया है साथ रुपिया ठीक है अब देखे त्था परिवार के खपत में 20% की कमी ओती है 20% is equal to कितना होता है यानि पहले परिवार 5 kg चीनी खाता था लेकिन आप सवस्री परिवार कितना चीनी खाता है 1 kg कम खाता है यानि कितना खाता है 4 kg खाता है ठीक है अब कितना खाता है 4 kg खाता है पहले 5 kg खाता था अब 4 kg खाएगा ठीक है अब खपत ओर कंकी कर गया है किद्धा your फाइसों प्रिश्य प्रिषसक्त परिभर संग्याद करीए तब पहले कितना सिर्च किल दाता था दर रिपा किलो खरदाता सा और किरेंगे या यू आ खण प्रिष में 20 रुपया किनी आता था ठीक है 6 किलो ना कि लोगा तो कि अब चीनी का दा में बहुँता था की है यानि कि 100 पीस रूपया करकlles में 30 रूपया टा था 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 यहां अब कंशकर अब निकाल दो परतिसत कमी बरबर दो बटा कितना का कमी आया है दो फार थीस गुने हंड्रेड ठीक है ठीक है 15 तीन पचे 15 पचे तो बीस बटा तीन कर दो बीस बटा तीन इस इकवल टू कार्चार्ट के लिए तुम्हारा कितना आ जाएगा छे पुर्णांग दो बटा तीन पर तीसाथ यह तुम्हारा एंसर अगला डिए पर राश्ट पांच्वी संख्या का अब आप से पूछा जा रहा है तो नौ नुगुने पैटालिस संख्या आजाएगा वह संख्या आजाएगा ठीक है यानि संख्याओं का यह कितना है तोटल कितना आ गिया इन दोनों को जोड़ने पर दोनों को जोड़ने पर कितना आएगा दूसों पचास पहला दूसों साथ यानि कि पांसों दस आ गिया ठीक है तो पूछाएं क्या जा रहा है तो पांच भी संख्या बताएं तो इसको इससे घटा दीजिए आ जाएगा पांच की संख्या एकदम इनी कोश्चन चार सो कि 105 आपका क्या है इंसर आगिया ठीक है 105 आपका आपका क्या आगिया इंसर आगिया अगला कोश्चन पहते लिए अबी सी डी किसी काम वागर आप 12-24 और तालिव में कर सकते हैं तो सभी मिलकर उसका अब कितने दिन वह साथ खासा एजिजी कोश्च इंगर आप बना दे से अब आपको पक्ता है ठीक है अट बाराच चोवीस और तालिस सब से पहले करें निकाल लिए आठ बाराच चोवीस और तालिस सब को भागा दिए कि आड़ चप 20 बारश चप और चोविस का चप चव को चविदन एक फिर पला से ठीक है तो घुटा 1 से चार 10 10 10 13 इरह साहिए ए सब्सक्राइब करेगा यह सब कोशन अगर बनाना है आपको पहले से पढ़के आए तो यहां पर दाठ लोगे वार्ना नहीं तो समझ में नहीं आएगा अगला कोशन एक आदमी जितनी दूरी 12 किलोमेटर पर आवर की चाल से जाता है तो ग्याद करें उसकी चाल क्या होगी अरे इसी कोशन टू यक्स वाई बटा यक्स प्लस वाई कर जिए एकदम इजी है ठीक है टू यक्स वाई बटा यक्स प्लस वाई यकां से अब पढ़ें होंगे नहीं पढ़ें तो पढ़के आए ठीक है दो गुने यक्स को माने 12 गुने 18 बटां अठारा प्लस तीस केतना हो जाएगा अब इसको काड़ दिए पंदरा से कर दिया यह तीन चौके बारा तीन पच्छे पंदरा ऐसे 18 अठारा शक 72 बटा पांच ठीक है फिर काटी है इसको एक मरत्मा फिर कितना उदू हो गयां पांजों नी बारा कॉंट पांच आएगा ठीक है बारा क्यां पांच आपको आता है इंस तकाने गलत रहें क्या हुआ अगला कोश्टन पर चलते हैं बहुत अच्छा कोश्टन है देखें एवी पारलल किसका है स्वानांतर है जब दो रेखा समानांतर होती है यह कोन और यह कोन एक साथ होगा ठीक है यह कितना हो जाएगा यहां तक पर कोई दिखास्ट नहीं अब आप यह भी जानते कि दो रेखा पैलर हो ठीक है तो उसका क्या होता है यह कोन के बराबर होगा यानि कि यह सत्तर है तो यह कोन भी कितना होगा यह सब्सक्राइब टॉटल कितना हो जाएगा यह दर्स डिग्री हो जाएगा तर्स डिग्री यानि कि आपका कोन एस की पर पर कितना वह सब्सक्राइब और यह तोप 10 कोश्वाल को आपके सामने आ चुका है तोप 10 का दसमा नंबर दस्षावल मुभाईल स्क्रिन पर आ चुका गिरते बज़ते हम दसमा नंबर पुश्वाय confiscate% कोश्वाई को धो करके संपूरा कौन 12 एक सभी कि अगubenे लिए आपके पास एक संपूर कौन च Kerettuk भी संपूरा कोन बताए तो कितना होगा एक संपूरा कोन क्या होगा नभे में नभे में नभे जोलेंगे तो एक संपूरा कोन कितना होता है अगर आपको 30 दिग्री का पूछा कोठी पूरा कोन कितना होगा तो 30 दिग्री में क्या जोड़ा जाए कि 90 दिग्री नभे माइनस 30 दिग्री जोड़ा जाए यानि कि 30 दिग्री का कोठी पूरा कोन कितना हो जाएगा तो वही आपका कोश्चन पूछा है यहां देखिए कोन एक संपूरा कोन 12 यक्स पलस छे है कोन एक संपूरा कोन यानि कि A 30 पलस 12 यक्स पलस 6 इस इकवल टू कितना 180 डिग्री आ उसी परकार से कोन एक का कोठी पूरा कितना है तो यक्स है यानि कि दोनों को जोड़ने पर 90 डिग्री आए आप इसको जोड़िए यक्स का मानिहां पर से निकाल लिए एक सब्सक्राइब county जब्सक्राइब ना मेंस खेक ना लिए इक से इकते से मर लिए अपसका मानि पर से निकाल है नुभाशुआ जाएगगा—ग से दोनों जाहता से इक्स का मानिहां पर से निकाल लिए अप जोड़नों को ब्राबर कर दिए एक सो चाहुत्तर माइनस ए बटा बारा ब्रबर नबे माइनस ए बटा दो दो चक बारा कड़ी है ठीक है अब यहां से रेखे कर दिए अभी सिक्स से इधर जाएगा तो क्या जाएगा 5A हो जाएगा ठीक है 5A आभी 117 4 घृ tapes एंगे एक सोचो चाहुत्तर को पान सोचालिस में घृट आएंगे तो कितना हो एक सोचो एक बचा पांथ या पंद्रा पांद दूनी दस याने कि तिहांतर पॉइंट टू आपका इंसर आगए आसा करते हैं कि आपको यह सिस्टन पसंद आए और टॉप 10 यह टॉप 10 कोश्चन रोज आपके लिए हम लेके आएंगे और आप मेरा साथ देते रहेगा और आप मेरा साथ देते हैं तो आपका CGL में सेलेक्शन पका है कोई नहीं रोख सकता है तब तक के लिए धन्यवाद भाएं